Good morning future officers, I welcome to all of you to iTube classes. दोस्तों आज है September 16, 2021, थर्सडे का दिन है और हम लोग करने वाले हैं the Indian Express के newspaper की एनालिसिस। मेरा नाम है सीतेंद्र चौधरी और रोज की तरह आपके लिए कुछ सिलेक्टेड टॉपिक्स मैं यहाँ पे लेके आया हूँ। चलिए ज्यादा डिले नहीं करते हैं, सीधा newspaper की शुरुआत करते हैं। हमारे फ्रंट पेज पे जो सबसे पहली वो न्यूज है आप यहाँ पे पढ़ सकते हो, major relief for telecom sector, government gives 4 year moratorium on AGR dues. यहां पे आपको दो चीजों का मतलब समझ में आना चाहिए, एजीआर क्या होता है और मोरेटोरियम क्या होता है। मोरेटोरियम आप ये कह सकते हो कि जैसे आपको कोई पैसा किसी को देना है तो मोरेटोरियम का मतलब ये है कि आप उसके साथ अग्रीमेंट करते हो और उस पैसे को देने की जो आपकी जो डेडलाइन होती है उसको थोड़ा सा डिले कर सकते हो। That is the meaning of moratorium. AGR का मतलब होता है adjusted gross revenue. Adjusted gross revenue का मतलब होता है कि जैसे कोई टेलीकॉम कंपनी है जैसे वोडाफोन एयरटेल वगैरह, वो जो लोग स्पेक्ट्रम यूज करते हैं, two G spectrum, three G spectrum, four G spectrum, जो फ्रीक्वेंसी का यूज करते हैं उसके यूसेज के लिए और जो दूसरी जो यूसेज करते हैं उसके लिए उनको कुछ पैसा सरकार को देना पड़ता है, क्योंकि सरकार के परमिशन से ही वो काम कर सकती हैं। अब हो रहा ये रहा था कि जो वोडाफोन है स्पेशली, क्योंकि वोडाफोन इस टाइम जो है कई लाख, दो, दो लाख करोड़ के लगभग जो है डेट में गई हुई है और वो बेचारी अपना ड्यूज नहीं चुका पा रही थी। सुप्रीम कोर्ट ने थोड़े समय पहले एक वर्डिक्ट सुनाया था और उसने वोडाफोन को साफ-साफ शब्दों में कहा था कि आप अपने बचे हुए ड्यूज जल्दी से जल्दी चुकाएं। वोडाफोन ने सरकार को अपील किया कि देखिए थोड़ा सर चेंज कीजिए सर, हमारी हालत बहुत खराब है, हम लोग पैसे नहीं चुका पाएंगे, तो हमें थोड़ा सा रिलैक्सेशन दीजिए। एयरटेल ने भी कहा, जियो ने भी कहा, लेकिन वोडाफोन यहाँ पे सबसे बड़ा एक प्लेयर है। फाइनली अभी हुआ क्या, यूनियन कैबिनेट ने अप्रूव किया है कुछ प्रपोजल, रिफॉर्म प्रपोजल अप्रूव किए हैं टेलीकॉम सेक्टर में, और इन्होंने जो टेलीकॉम कंपनीज हैं उनको 4 साल के लिए 4 इयर्स का मोरेटोरियम दे दिया है। मतलब इनको 4 साल की छूट दे दी है। अभी ये 4 साल तक धीरे-धीरे अपना पैसा सरकार को चुका सकते हैं, इमीडिएटली नहीं चुकाएंगे, क्योंकि अगर वोडाफोन इमीडिएटली पैसा चुकाएगा ना तो वोडाफोन की कंपनी बंद हो सकती है, और अगर एक बार वोडाफोन की बंद कंपनी बंद हो गई तो उस समय मार्केट में सिर्फ 2 ही प्लेयर बचेंगे, एक रहेगा एयरटेल और दूसरा रहेगा जियो, जिसे कहा जाता है ड्यूओपोली। तो मार्केट में ड्यूओपोली हो जाएगा, और जब ड्यूओपोली मार्केट में हो जाता है तो हो सकता है कि ये कस्टमर्स को एक्सप्लोइट भी करें। तो सरकार नहीं चाहती कि वोडाफोन बंद हो, इसीलिए उसने उसको 4 साल की छूट दे दी है। तो इस कैबिनेट की मीटिंग में एक तो चीज ये की गई, एक और बड़ी इंटरेस्टिंग चीज की गई, वो किया गया एक नई Scheme लॉन्च की गई जिसे कहा गया है प्रोडक्शन लिंक्ड Production linked incentive scheme for the automobile sector. Automobile sector मतलब जो जैसे गाड़ियां बाइक वगैरह बनाते हैं, इनको दिया गया है प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम। ये है क्या? देखिए, इंसेंटिव का मतलब ही होता है आप किसी की हेल्प करते हो, तो प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव के थ्रू सरकार जो डोमेस्टिक कंपनियां हैं जो ऑटोमोबाइल प्रोड्यूस करती हैं उनको हेल्प देती है in terms of subsidy, in terms of सब अदर फैसिलिटीज ऑल्सो। आपको पता है कि लास्ट वीक भी मैंने आपको आर्टिकल करवाया था कि सरकार ने टेक्सटाइल इंडस्ट्री में जो है ये स्कीम चलाई है, है ना, जो मैन मेड जो टेक्सटाइल होते हैं, टेक्निकल टेक्सटाइल होते हैं, उनके लिए चलाई थी। तो एक स्कीम सरकार ने इसके लिए भी चलाई है। ऑलरेडी ऑटोमोबाइल के लिए हमारे पास एक स्कीम है जिसे कहा जाता है फेम स्कीम। दिखा देता हूं आपको थोड़ा सा। फेम, फेम का मतलब होता है faster adoption and manufacturing of hybrid and the electric vehicle scheme. सरकार ने ऑलरेडी ये स्कीम चला रखी है। ये स्कीम कब चलाई गई थी? 2015 में ये स्कीम चलाई गई थी। बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम है आपके प्रीलिम्स के लिए भी और आपके मेंस के लिए भी, क्योंकि इसके तहत सरकार हाइब्रिड, याद रखना हम सिर्फ इलेक्ट्रिक के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, हाइब्रिड के बारे में भी बात कर रहे हैं। हाइब्रिड वो व्हीकल्स होते हैं जिसके अंदर इलेक्ट्रिकल और पेट्रोल दोनों काम करते हैं। इसके लिए सरकार ने 2015 में स्कीम चलाई थी, क्योंकि सरकार चाहती है कि इंडिया में ज्यादा से ज्यादा इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स आएं और हमारी डिपेंडेंसी क्रूड ऑयल के ऊपर कम हो। ये दो फेज में चलाया गया था, ये भी आपको पता होना चाहिए। पहला फेज 2015 से लेकर 2019 तक था, दूसरा फेज 2019 से लेकर 2022 तक था। ये आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए, तो ऑटोमोबाइल सेक्टर में भी सरकार ने ये एक स्कीम चलाई है जिसके तहत जो डोमेस्टिक प्लेयर्स हैं उनकी हम लोग हेल्प करेंगे। एक और इंटरेस्टिंग चीज यहाँ पे है, वो ये है एफडीआई को लेके। अभी तक हमारी कंट्री में जो टेलीकॉम के अंदर एफडी अलाउड था वो 49% तक था थ्रू ऑटोमेटिक रूट। देखिए, एफडीआई करने के दो तरीके होते हैं, एक होता है ऑटोमेटिक रूट, दूसरा होता है गवर्नमेंट अप्रूव्ड रूट। उसके लिए आपको गवर्नमेंट से परमिशन लेनी पड़ती है। अभी इस कैबिनेट ने ये कर दिया है, चेंज कर दिया है कि अगर आपको टेलीकॉम में एफडीआई करनी है तो 100% आप ऑटोमेटिक रूट के थ्रू आ सकते हो, आपको सरकार की परमिशन की रिक्वायरमेंट नहीं है। और अगर आपका नंबर प्रीपेड है और उसके बाद उसको पोस्ट पेड में चेंज करते हो तो आपको अलग से केवाईसी फॉर्म नहीं भरना पड़ेगा। ये भी इसके अंदर चेंजेस कर दिए गए हैं। तो कुछ चेंजेस यहाँ पे किए गए हैं, हर फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन हमें जाने की जरूरत नहीं है, थोड़ा सा हमें टॉपिक के बारे में पता होना चाहिए। चलिए, अगले जो टॉपिक की है वो है यहाँ पे Tata SpiceJet chief in race as Air India disinvestment enters the concluding stage. देखिए भैया, सरकार आपको पता ही है कि Air India इस समय एक सफेद हाथी है। क्या है? सफेद हाथी। सफेद हाथी वो हाथी होता है दोस्तों जिसको आपने घर पे रख तो लिया है, क्योंकि वो अच्छा दिखता है, आपकी शान बनती है उससे, लेकिन उसको पालना इतना आसान नहीं है क्योंकि उसके खर्चे बहुत हैं, मेंटेनेंस बहुत है, आपको प्रॉफिट वो देता नहीं है, वो सिर्फ और सिर्फ आपकी लायबिलिटी है। तो Air India अभी सरकार के लिए लगभग एक सफ़ेद हाथी के जैसा ही है, क्योंकि साठ हजार करोड़ रुपए का डेट है Air India के ऊपर। इतना ज़्यादा डेट यहाँ पे है, तो आप समझ सकते हो कि सात आठ बिलियन डॉलर का जो है। तो सरकार क्या कर रही है, Air India को बेचने की कोशिश कर रही है। सरकार एक्चुअली ये कोशिश 2017 से ही कर रही है, लेकिन अभी तक कोई प्रॉपर बायर ही नहीं मिल रहे थे, क्योंकि कोई भी इतने रिस्क के अंदर हाथ नहीं डालना चाहता है। फाइनली टाटा और स्पाइस जेट ने इंटरेस्ट यहाँ पे दिखाया है कि वो Air India का कुछ पार्ट को खरीदने के लिए तैयार हो गए हैं। Air India के बारे में आपको ये बता दूं मैं कि Air India का जो फाउंडर थे ना, इसकी शुरुआत टाटा ने ही की थी। टाटा कंपनी ने 1932 में Air India की स्थापना की थी, उसको एस्टेब्लिश किया था। ये भी बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है। बाद में सरकार ने 1953 में उसको नेशनलाइज कर दिया और वो सरकारी कंपनी हो गई। ये तो समय का चक्कर है भैया, चलता रहता है, है ना। कभी जो है चिड़िया चींटियों को खाती है, जब चिड़िया मर जाती है तो वही चींटियां दोबारा से चिड़िया को खाती हैं। ये तो समय का फेर है भैया। तो टाटा ने Air India को बनाया था 1932 में, और आज दोबारा से समय आ गया है कि टाटा दोबारा से Air India को खरीदने की कोशिश कर रही है। देखते हैं फ्यूचर में क्या होगा, लेकिन थोड़ी सी इंफॉर्मेशन यही आपको देना था। उसके अलावा ट्रिब्यूनल पिछले कई दिनों से लगातार न्यूज में है, क्योंकि सरकार ने अभी एक ट्रिब्यूनल रिफॉर्म एक्ट 2021 पास किया, जिसके तहत सरकार ने 9-10 ट्रिब्यूनल को खत्म कर दिया। उनके अंदर जो पेंडिंग केसेस थे वो उन्होंने हाई कोर्ट में डाल दिए। लेकिन कुछ ट्रिब्यूनल ऐसे हैं जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल बहुत इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूनल है, एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल हो गया, हमारा डिस्प्यूट सेटलमेंट अपीलेट ट्रिब्यूनल हो गया, इनकम टैक्स अपीलेट ट्रिब्यूनल हो गया, आर्म्ड फोर्सेस ट्रिब्यूनल एक्ट हो गया। ये इतने सारे ट्रिब्यूनल हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जिनके अंदर बहुत सारे सीट्स जो हैं वैकेंसी पर भी पड़ी हुई हैं। सरकार उन वैकेंसी को भर नहीं रही है। सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को बार-बार डांट लगाई है कि आप इनकी वैकेंसीज को जल्दी से जल्दी भरिए। सुप्रीम कोर्ट की डांट लगाने के बाद पिछले हफ्ते सरकार ने 38 पोस्ट को फिल किया है, वैकेंसी को भरा है। लेकिन यहाँ पे एक झोल है, ये जो वैकेंसी भरी जाती हैं ये भरी जाती हैं सर्च एंड सिलेक्ट कमेटी की रिकमेंडेशन के ऊपर। तो और इस रिकमेंडेशन की जो मतलब इसके जो मेंबर होते हैं उसमें सरकार के लोग भी होते हैं, जुडिशरी के लोग भी होते हैं। इन्होंने बहुत सारे नेम को सजेस्ट किया था, रिकमेंड किया था, और कुछ नेम जो हैं वो वेट लिस्ट में भी डाले गए थे। लेकिन सरकार ने पता क्या किया, रिकमेंडेड नाम की बजाय वेट लिस्ट वाले नामों को ज्यादा प्रेफरेंस दिया है, जिसकी वजह से सुप्रीम कोर्ट को चिढ़ मिच गई है, मतलब वो चिढ़ गए हैं। उनका सरकार का कहना है कि देखिए आप चेरी पिकिंग नहीं कर सकते। चेरी पिकिंग का मतलब होता है कि अपनी मर्जी से किसी को सिलेक्ट नहीं कर सकते हो। जिनके नाम रिकमेंड किए गए थे आप पहले उनको भरिए, उसके बाद वेट लिस्ट वालों को भरिए। उसके अलावा भी बहुत सारी वैकेंसी यहाँ पे खाली हैं। अब ट्रिब्यूनल क्या होता है ये आप सबको पता है, क्योंकि पिछले एक हफ्ते से मैं ये टॉपिक लगातार करवा रहा हूँ। ट्रिब्यूनल जो है वो बेसिकली क्वासी जुडिशियल बॉडीज होती हैं जो किसी स्पेशल पर्पस के लिए बनाई गई होती हैं। इसका बेसिकली एम ये होता है कि जैसे, अ, हमारे यहाँ पे जो सर्विस, जो जस्टिस डिलीवरी है वो जल्दी से जल्दी हो जाए, केसों का, केस का निपटारा जल्दी से जल्दी हो जाए। That is the basic purpose of this tribunals. हमारे Constitution के अंदर initially when constitution was made there was no provision of tribunals, ये आपको पता होना चाहिए। बाद में under forty second constitutional amendment act, आप मुझे ये बताओ कमेंट सेक्शन में कि ये कब किया गया था। Under constitutional amendment act India ने दो नए आर्टिकल्स को ऐड किया था, आर्टिकल 323A और आर्टिकल 323B। इन दो आर्टिकल्स के तहत हम लोगों ने Tribunals की को बनाया था। सबसे पहले हमारे यहाँ पे ट्रिब्यूनल जो है 1985 में बनाया गया था on the recommendation of a committee. इस कमेटी का नाम मैं आपको दो तीन बार बता चुका हूं। कमेंट सेक्शन में मुझे ये बताओ कि उस कमेटी का नाम क्या था जिसकी रिकमेंडेशन पे हम लोगों ने 85 में सबसे पहले ट्रिब्यूनल की स्थापना की थी। You need to tell me that name in the comment section. ठीक है, कुछ चीजें मैंने आपको बता दी हैं, कुछ चीजें आप मुझे बताओ। बहुत सारे इंपॉर्टेंट जैसे एनजीटी है, नेशनल ग्रीन, अ, अ, ग्रीन ट्रिब्यूनल है ना, ये कब एस्टेब्लिश किया गया था ये भी मुझे बता दो। 2008, 2009, 2010 और 2011, ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरा सा बता दीजिए। चलिए, the next news that we have is about the NEET. क्या कहता है आर्टिकल? आर्टिकल कहता है NEET skewed results in favour of the English medium well off urban CBSE kids, Tamil Nadu panel finds. देखिए कितने सारे वर्ड यहाँ पे दिए हैं। तमिलनाडु ने कुछ समय पहले एक बोर्ड बनाया था, एक पैनल बनाया था 8-9 मेंबर्स का, जिसके अंदर कुछ जुडिशरी के मेंबर भी थे, और उनको ये टास्क दिया गया था कि आप ये बताइए कि प्री NEET और पोस्ट NEET. देखिए NEET जो है एक national eligible cum entrance test होता है मेडिकल में एमबीबीएस के लिए और बीडीएस की में एडमिशन के लिए। Are you getting this point? जो जिन बच्चों को डेंटिस्ट बनना है या डॉक्टर बनना है उसके लिए एक कॉमन एग्जाम होता है थ्रू आउट इंडिया। इसको 2017-18 में इंट्रोड्यूस किया गया था। तो अभी इंडिया में अलग-अलग स्टेट के टेस्ट नहीं होते हैं, सिर्फ एक ही कॉमन टेस्ट होता है। तमिलनाडु को इसके लेके प्रॉब्लम थी। तमिलनाडु ने यह कहा कि जब से NEET बना है, मतलब इस पैनल की फाइंडिंग्स हैं ये, कि जब से NEET बना है तब से लेके अभी तक जो बेनिफिट मिला है वो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों को मिला है, क्योंकि NEET से पहले जो तमिलनाडु बोर्ड के बच्चे होते थे उनको ट्वेल्थ में जो मार्क्स आते थे उसके बेसिस पे एडमिशन मिलता था। NEET के बाद जो तमिलनाडु बोर्ड के बच्चे हैं वो NEET को क्रैक नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि वो थोड़ा सा सीबीएसई की तरफ और इंग्लिश मीडियम की तरफ जो है उसका ज़्यादा टिल्ट होता है। जो वेल ऑफ बच्चे हैं, जो ट्यूशन अफोर्ड कर पाते हैं, 99% बच्चे पिछले कई सालों में इस पैनल ने पाया उन बच्चों की सिलेक्ट हुई है जिन्होंने कोचिंग लिया हुआ है, या तो उनका उसी साल हो जाता है, अगले 2-3 साल वो तैयारी करते हैं तो उनका हो जाता है। अब कोचिंग के लिए लाखों रुपए लगते हैं, तो डेफिनेटली जो अमीर लोग हैं, जो वेल ऑफ हैं, वो तो अफोर्ड कर पाते हैं, आम गरीब बच्चा उसको अफोर्ड नहीं कर पाता है। सीबीएसई वाले बच्चे की ज़्यादा सिलेक्शन हुई है यहाँ पे, स्टेट बोर्ड वाले बच्चों की सिलेक्शन कम नहीं हुई है। NEET से पहले जो स्टेट बोर्ड के बच्चे थे 98.3% से थे, जो अभी घट के ओनली 59.41% रह गए हैं। इंग्लिश मीडियम के बच्चों का परसेंटेज बढ़ा है, पहले 85% थी, अभी 98% हो गए हैं। तमिलनाडु मीडियम के जो बच्चे हैं, तमिल मीडियम के बच्चे हैं, उनकी परसेंटेज घट के 14% से ओनली 2% रह गई है। जो बच्चे हैं जिनके पेरेंट्स 2.5 लाख पर एनम से कम कमाते हैं, उनकी संख्या भी यहाँ पे 47% से 41% हो गई है। तो आप और सीबीएसई जो स्टूडेंट है पॉइंट जीरो पॉइंट नाइन सेवन परसेंट से लेके thirty eight point eight four percent हो गए हैं। ये फैक्ट्स है, देखिए आपको याद करने की जरूरत नहीं है, लेकिन इसने ये फाइंडिंग किया है कि जो सीबीएसई वाले बच्चे हैं, जो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे हैं, जो अमीर बच्चे हैं, उनको NEET का ज़्यादा बेनिफिट मिल रहा है, दूसरे बच्चों को बेनिफिट नहीं मिल रहा है। पूरी न्यूज़ ये है। चलिए अगली न्यूज़ कोई खास न्यूज़ नहीं है। आपको पहले पता है कि हमारे कंट्री में दो चैनल हुआ करते थे, rajya sabha tv और लोकसभा टीवी, है ना, जिसमें डिबेट्स वगैरह बड़े, rajya sabha tv में बहुत अच्छे अच्छे प्रोग्राम आते थे हमारे, स्पेशली UPSC के पर्सपेक्टिव से। सरकार ने क्या किया, rajya sabha tv और लोकसभा टीवी दोनों को मर्ज कर दिया और अब ये एक ही टीवी बना दिया गया है जिसे कहा जाता है संसद टीवी। ठीक है, ये आपको यहाँ पे याद रखना है। तो इस पे कई बढ़िया बढ़िया प्रोग्राम चलाने वाले हैं, इसको हम देखेंगे डेफिनेटली, क्योंकि UPSC के पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट होगा। पहले जो प्रोग्राम है उसको होस्ट करेंगे मिस्टर शशि थरूर, जिसका नाम होगा टू द पॉइंट। तो वहां पे जैसे हमारे पहले प्रोग्राम आते थे, है ना, उसी तरह का प्रोग्राम रहेगा टू द पॉइंट। इसमें पॉलिटिक्स की बातें बिल्कुल भी नहीं होंगी, नॉर्मल सोसाइटी की और अलग बातें होंगी। दूसरे प्रोग्राम को जो होस्ट करने वाली हैं वो रहे, उसका नाम है मेरी कहानी, तो इसको भी हम लोग बड़ा अच्छे से देखेंगे। इसमें की जो होस्ट होने वाली है वो होने वाली हैं जो त्रिवेदी जी, चतुर्वेदी जी वो हैं, इसकी होस्ट होने वाली हैं, महाराष्ट्र से बिलोंग करती हैं और शिवसेना की जो है लीडर हैं। खैर ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है, बस थोड़ा सा आपको जो है संसद टीवी के बारे में हल्का सा पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए अगली जो न्यूज़ हम सीधा करते हैं, आते हैं पेज नंबर नाइन के ऊपर, एक्सप्लेन्ड सेक्शन। कोई खास इंपॉर्टेंट नहीं है आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, हल्का सा आपको मैं आइडिया यहाँ पे दे देता हूँ कि 9/11 से पहले और 9/11 के बाद क्या क्या चेंजेस हुए हैं सिक्योरिटी में। देखिए 9/11 जब अटैक हुआ तो उसके बाद एकदम से पैराडाइम शिफ्ट हो गया। 9/11 से पहले आपको पता हो कि जो जो बोर्डिंग पॉइंट होता है जहां पे लोग प्लेन के अंदर एंट्री करते हैं, वहां तक आपके रिलेटिव्स आपको छोड़ने आ सकते थे। 9/11 के बाद वो चेंज हो गया है, उनको एयरपोर्ट के अंदर जाने की बिल्कुल भी सुविधा नहीं है, आप भैया बाहर से ही उनको टाटा बाय बाय कर सकते हो। दूसरी चीज यहाँ पे क्या की गई कि जो स्कैनिंग है उसको मैंडेटरी कर दिया गया। अभी आपके हर सामान की चेकिंग होती है, आपका इलेक्ट्रॉनिक के सामान की एक एक सामान की चेकिंग की जाती है। पहले ऐसा कुछ भी नहीं होता था। इवन पहले आप बेसबॉल बैट वगैरह को भी अंदर लेके जा सकते थे, आप नेल कटर वगैरह को भी अंदर लेके जा सकते थे, तो इतनी सारी चीज़ें हुआ करती थी। लेकिन अभी वो सारी चीज़ें चेंज हो गई हैं आफ्टर 9/11। तो कोई खास इंपॉर्टेंट आर्टिकल नहीं है, आपको पढ़ना है तो आप पढ़ सकते हैं, बस समय है, अदरवाइज मैं तो यही रिकमेंड करूंगा कि मत ही पढ़िए। अगला जो एक्सप्लेन सेक्शन है ये एक्सप्लेन पॉलिटिक्स में दिया हुआ है, तो हमारे लिए बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है, पॉलिटिक्स हम न्यूज़ यहाँ पे नहीं पढ़ते हैं। आज का एडिटोरियल बहुत शानदार दिया हुआ है जेन ड्रीज का, इसको मैं थोड़ी देर में आपको कराऊंगा, लेकिन उससे पहले थोड़ा आगे बढ़ते हैं। इसको आप छोड़ सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसको भी आप छोड़ना चाहो तो छोड़ सकते हो, लेकिन आपके पास समय है तो इसको आप पढ़ सकते हो, रिकमेंडेड ये आपके लिए है, ठीक है। इसको भी आप छोड़ सकते हो, खास नहीं है। इसको भी आप छोड़ सकते हो, कोई खास नहीं है। इकोनॉमी सेक्शन की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे देखते हैं पहली न्यूज़ क्या है। जीएस पेपर थ्री से आप इसको कवर करते हो इकोनॉमी सेक्शन से। To push production cabinet clears 26 K PLI for the automotive sector. Already इसको मैं आपको बता चुका हूं, है ना। प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम छब्बीस हजार करोड़ रुपए का दिया है सरकार ने। तो जो लोग आ, इंडिया में प्रोड्यूस करते हैं व्हीकल्स वगैरह, उनको ये बेनिफिट हम लोग देने वाले हैं। सरकार का कहना है कि इससे हम लोगों को काफ़ी ज़्यादा लोगों को इसमें जॉब क्रिएशन होगा और हमारी जीडीपी में भी ग्रोथ होगा, ठीक है। उसके अलावा दस हज़ार करोड़ रुपए फास्ट अडॉप्शन के लिए फेम स्कीम के लिए ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया है। तो यही न्यूज़ जो फ्रंट पेज पे दी हुई थी वही यहाँ पे दोबारा से रिपीट की गई है। तो वहाँ पे अगर आपने कर लिया है तो यहाँ करने की इसको जरूरत नहीं है, ठीक है। उसके अलावा ये सब आप छोड़ सकते हो, कोई खास इंपॉर्टेंट नहीं है। सेबी बार्स पूनावाला फिनकॉर्प एमडी, ये कोई खास इंपॉर्टेंट नहीं है। Top ten percent urban families own 1.5 crore in the assets. NSO survey, NSO survey में एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात निकल के आई है। नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस इसको कहा जाता है। पहले इसका नाम हुआ करता था, अभी हम लोगों ने इसका नाम भी चेंज कर दिया है। इसका ये कहना है कि इंडिया में जो 10% अर्बन फैमिलीज हैं उनके पास कम से कम डेढ़ करोड़ रुपए का एसेट है, चाहे वो मकान कह लीजिए, चाहे वो कोई लैंड कह लीजिए, चाहे दुकान कह लीजिए, ठीक है, डेढ़ करोड़ रुपए का उनके पास एसेट है, जो कहीं ना कहीं एक अच्छी खबर दिखाई हमें यहाँ पे दिखती है। चलिए अगली जो न्यूज़ है, देखो भैया बात यह है कि इकोनॉमी सेक्शन के बाद यहाँ पे स्पोर्ट्स शुरू हो गया। आज बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ हुई, आज Indian Express में इंटरनेशनल न्यूज़, जिसको ये द वर्ल्ड के नाम से बोलते थे, द वर्ल्ड, वो न्यूज़ नहीं है, पता नहीं वो पेज मिसिंग है, पता नहीं इसको अपलोड करना भूल गए हैं, वी डोंट नो। लेकिन आज यहाँ पे वर्ल्ड न्यूज़ वाला पेज ही नहीं दिया हुआ है। That is very sad sad affair. Anyways, बात करते हैं आज के एडिटोरियल की, इसके लिए अलग से हम लोगों ने बनाया हुआ है, देखिए। लेकिन एडिटोरियल में जाने से पहले जो पहली बार हमारे पेज पे आए हैं, पहली बार हमारे चैनल पे आए हैं, उनको मैं अपील करना चाहूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। रोज़ आपके लिए हम लोग एनालिसिस लेके आते हैं, कोशिश करते हैं कि आपको चीज़ें अच्छे से कवर करवाई जाएं। तो जो लोग बच्चे नए हैं वो तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करें ही, बेल आइकन पे भी क्लिक कर देना ताकि आपको टाइम टू टाइम एक नोटिफिकेशन मिलता रहे। अगर आप इंस्टाग्राम चलाते हो तो यहाँ पे भी आप इंस्टाग्राम पेज पे जा सकते हो, इसको ज्वाइन कर सकते हो। बहुत इंटरेस्टिंग हम यहाँ पे आपके लिए पोस्ट लेके आते हैं। Telegram को भी आप ज्वाइन कर सकते हो, इसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। व्हाट्सएप ग्रुप को भी आप ज्वाइन कर सकते हो, इसका नंबर आपको दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ पे हमें एक मैसेज डालिए, हम आपको लिंक भेज देंगे। यहाँ पे आपको daily newspaper, current affair, quiz वगैरह आपको मिलते रहेंगे। उसके अलावा अगर आप हमारे इस एफर्ट को सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप इकोनॉमिकली हमें सपोर्ट कर सकते हो। हमारा यहाँ पे UPI address, Paytm, Google Pay वगैरह यहाँ पे दिया हुआ है, क्योंकि देखिए आपके लिए कंटेंट लेके आते हैं, इसके लिए समय भी लगता है, मेहनत लगती है और रिसोर्सेज भी लगते हैं। अगर आप हमें कुछ सपोर्ट करोगे तो डेफिनेटली हम लोगों को इसको कंटिन्यू कर सकते हैं। चलिए आज का जो एडिटोरियल है उसको लिखने वाले कौन है, जीन ड्रेस। देखिए इनका मैं पर्सनली काफ़ी पसंद करता हूं इनको, टू बी ऑनेस्ट। क्यों करता हूं? क्योंकि इसके पीछे रीज़न है। रीज़न ये है कि जीन ड्रेस एक बहुत बड़े आदमी हैं। बड़े आदमी इन द सेंस के पैसे के मामले में नहीं भैया, ये झुग्गी झोपड़ी में रहते हैं। थोड़ा सा आपको दिखा देता हूँ। जीन ड्रेस की कहानी इतनी इंटरेस्टिंग है ना, ये बेल्जियम में पैदा हुए और ये वेलफेयर इकोनॉमिस्ट हैं, सोशल साइंटिस्ट हैं और एक्टिविस्ट भी हैं। इंडिया के अभी ये सिटीजन हैं, ठीक है, बेल्जियम में पैदा हुए लेकिन इंडियन सिटीजन हैं। बहुत सारे ऐसे नोबल लॉरिएट हैं जैसे अमर्त्य सेन। अमर्त्य सेन ने एक बुक लिखी थी तो इन्होंने उसको को ऑथर किया था। उसके अलावा और जैसे निकोलस स्टर्न हैं, इनकी बुक को इन्होंने को ऑथर किया था जिनको नोबेल प्राइज मिला। तो आप ये कह सकते हो एक नोबेल प्राइज विनर एक तरह से इनडायरेक्टली एक इकोनॉमिस्ट हैं। और ये इतने ज़्यादा इंटरेस्टिंग इनकी लाइफ है भैया, साइकिल पे चलते हैं, अपनी वाइफ के साथ एक ही कमरे के घर में रहते हैं। इकोनॉमिक स्कूल ऑफ लंदन, Ranchi में जो हमारा दिल्ली स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में विजिटिंग प्रोफेसर हैं, फिलहाल रांची में रहते हैं, रांची यूनिवर्सिटी के अंदर प्रोफेसर हैं। उसके अलावा इकोनॉमिक स्कूल ऑफ लंदन और न्यूयॉर्क वहाँ पे जाके भी पढ़ाते हैं। बहुत बड़ी पर्सनैलिटी हैं। उसके बावजूद भी ये सिर्फ एक कमरे के मकान में रहते हैं, साइकिल से चलते हैं, खादी का कुर्ता पहनते हैं और एक झुग्गी झोपड़ी में रहते हैं। जब भी ये कोई सर्वे करते हैं तो ऐसा नहीं है कि ये फाइव स्टार होटल में रुकते हैं और सर्वे करते हैं, बिल्कुल भी नहीं। जिन लोगों के बीच में जाके सर्वे करते हैं उन्हीं लोगों के बीच में रहते हैं। बहुत इंटरेस्टिंग यहाँ पे एक पर्सनैलिटी है। जब मनरेगा को इनेक्ट किया गया था, मनरेगा के अंदर इनका बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है जेन रीज का, इसको डिजाइन करने में, इसको इंप्लीमेंट करने में। एक बड़ी अच्छी पर्सनैलिटी है। आने वाले समय में इनको भारत रत्न भी दिया जा सकता है, ऐसा कहा जाता है। चलिए वो छोड़िए, बात है कि इन इनकी ऑर्गेनाइजेशन है, उन्होंने एक सर्वे किया, उस सर्वे का नाम है स्कूल। तो वैसे तो स्कूल की जो फुल फॉर्म है वो कुछ और होती है, the school children online offline learning survey, इसका इन्होंने ये नाम दिया है। इस सर्वे में कुछ इंटरेस्टिंग फाइंडिंग इन्होंने की है स्कूल के मामले में। क्या की है वो फाइंडिंग थोड़ा सा देख लेते हैं। 1400 हाउस होल्ड का इन्होंने सर्वे किया, पहले तो आपको ये पता होना चाहिए। 1400 घरों में ये लोग गए, सर्वे उसका किया। अब उस सर्वे में इन्होंने कुछ इंटरेस्टिंग चीजें पाई। कैसे? इन्होंने सबसे इंटरेस्टिंग चीज जो मुझे यहाँ पे लगी वो ये लगी कि Covid के समय में अर्बन एरियाज में 24% और रूरल एरियाज में 8% बच्चे ऑनलाइन एजुकेशन ले रहे हैं। सिर्फ 24% in urban areas and 8% in online areas. लेकिन सरकार का परसेप्शन ये है कि ज्यादातर बच्चे ऑनलाइन कोचिंग ले रहे हैं, ऑनलाइन स्कूलिंग कर रहे हैं, लेकिन रियलिटी कुछ और है। ओनली 24% बच्चे in urban and 8% in the rural areas. एक इंटरेस्टिंग चीज आपको और बताता हूं कि 75% घरों में अर्बन एरियाज में और 50% घरों में रूरल एरियाज में स्मार्टफोन है। अब आप ये बोलोगे कि स्मार्टफोन तो सर 75% हैं, लेकिन 24% बच्चे ही क्यों ऑनलाइन एजुकेशन ले पा रहे हैं? इसके पीछे रीजन है। रीजन है एक्सेस। एक घर में एक ही स्मार्टफोन है तो उसको बच्चे तो नहीं चला रहे हैं, उसको एडल्ट लोग चला रहे हैं, जो बड़े लोग हैं वो चला रहे हैं। एक्सेस की यहाँ पे प्रॉब्लम है, कनेक्टिविटी की भी प्रॉब्लम है। देखिए मैं तो दिल्ली में रहता हूँ, मेरे रूम के अंदर नेटवर्क नहीं आता है, नेटवर्क के लिए मुझे बालकनी में जाके बात करनी पड़ती है। जब दिल्ली में ये कनेक्टिविटी का ये हाल है तो आप इमेजिन कर सकते हो कि रूरल एरियाज में या आउटर एरियाज में क्या हाल होता होगा। कनेक्टिविटी की समस्या है तो आपको व्हाट्सएप पे अगर वीडियो डाउनलोड करनी है, यूट्यूब से कोई क्लास देखनी है तो आपको तो नेटवर्क चाहिए। कनेक्टिविटी की बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। रिचार्ज मनी, है ना। तो देखो एक महीने का रिचार्ज जो है ढाई सौ तीन सौ रुपये का होता है अगर आपको ऑनलाइन क्लासेस करनी है उसमें, क्योंकि बहुत ज़्यादा डेटा खर्च होता है, तो इतना पैसा भी नहीं है और बहुत सारे खर्चे होते हैं, तो ढाई सौ तीन सौ रुपये चार सौ रुपये आप रिचार्ज के लिए थोड़ी लगाओगे, है ना। या बहुत गरीब जनता है भैया, वो कैसे करेगी बेचारी। उसके अलावा एनवायरनमेंट नहीं मिलता, एनवायरनमेंट नहीं मिलता। गरीब लोग हैं, एक ही मकान में एक ही रूम के अंदर पूरी फैमिली रहती है, बच्चे को पढ़ाई के लिए तो शांत माहौल चाहिए। अब वहाँ पे उसके भाई भी है, बहन भी है, मम्मी पापा दादा दादी सब बेचारे एक ही एक या दो कमरे के मकान में रहते हैं, तो बच्चे को माहौल नहीं मिल पाता है, एनवायरनमेंट नहीं मिल पाता है। इस वजह से यहाँ पे Covid के समय में जो ऑनलाइन एजुकेशन है उसमें ये प्रॉब्लम्स हैं। उसके अलावा इस सर्वे में ये भी पाया गया <coughs> कि जो बच्चों की रीडिंग और लर्निंग एबिलिटी है वो खत्म होती चली जा रही है। रिसेंटली इन्फोसिस ने भी और, और विप्रो ने भी एक सर्वे किया था जिसमें यह कहा गया था कि 97% बच्चों की लर्निंग और रीडिंग एबिलिटी काफी ज्यादा कम हो गई है during the time of lockdown. Getting this point? 50% बच्चे ऑफलाइन एजुकेशन जो ले रहे, जो ऑनलाइन नहीं है ऑफलाइन में थे, वो तो बिल्कुल भी नहीं पढ़ रहे हैं क्योंकि ऑफलाइन तो स्कूल ही बंद हैं। उसके अलावा जो दलित बच्चे हैं और आदिवासी बच्चे हैं, इनका हालत तो और भी बुरी है। और ये वो सेक्शन है जिसको सबसे ज्यादा रिक्वायरमेंट है। सबसे ज्यादा रिक्वायरमेंट होने के बावजूद भी सबसे ज्यादा बुरी हालत वो इन्हीं बच्चों की है। 97% रूरल एरिया में जो लोग हैं, जब सर्वे किया गया तो उन्होंने कहा कि आप स्कूल को खोलिए। मतलब 97% लोग रूरल एरिया में स्कूल को ओपन करने के फेवर में हैं कि सरकार को जल्दी से जल्दी स्कूलों को खोलना चाहिए। अगर हम लोग बात करें लिटरेसी की, लिटरेसी के मामले में हमारे यहाँ पे और भी हालत खराब है। 8 से 12 साल के बच्चों का जब सर्वे किया गया तो ये पाया गया कि सिर्फ और सिर्फ 8 से 12 साल के बच्चे, देख सकते हैं, मतलब ये third fourth fifth six standard के बच्चे हैं, उनमें से सिर्फ आधे बच्चे ही एक सिंपल सेंटेंस पढ़ सकते हैं। मतलब उनकी लर्निंग एबिलिटी इतनी खत्म हो गई है कि वो पढ़ना भी भूल गए हैं। ग्रेड 3 के बच्चे, मतलब तीसरी क्लास के 1/4 बच्चे सिंपल से वर्ड भी नहीं पढ़ पा रहे हैं। नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे और ASIR सर्वे ने ये पाया कि हमारा जो चाइल्ड लिटरेसी रेट है भैया वो फ्री फॉल में है। फ्री फॉल का मतलब वो बुरी तरह से डिक्लाइन हो रहा है। तो ये सारी की सारी समस्याएं हैं हमारे यहाँ पे लॉकडाउन की वजह से जो हुई हैं। लिटरेसी बहुत ज़रूरी है, बच्चों की जो चाइल्ड लिटरेसी है वो बहुत ज़रूरी है सेल्फ डिफेंस के लिए, ताकि फ्यूचर में कोई एक्सप्लोइटेशन वगैरह होता है तो अगर अनपढ़ लोगों को तो एक्सप्लोइट होता ही है, है ना, तो बच्चों को एजुकेशन की रिक्वायरमेंट है ताकि वो अपने आप को डिफेंस कर सकें प्रॉपर तरीके से। इकोनॉमिक हार्डशिप, कल को जब वो जॉब मार्केट में जाएंगे, अगर वो पढ़े लिखे नहीं हैं, उनको पढ़ना लिखना नहीं आता है, तो उनको वहाँ पे एक्सप्लोइट किया जाता है। अगर आप पढ़े लिखे होते हो तो आपको जॉब की अपॉर्चुनिटी ज़्यादा होती है। पावरलेसनेस का एहसास होता है कि आपके अंदर बिल्कुल पावर ही नहीं है, क्योंकि जब पढ़े लिखे नहीं होते आप दूसरों के ऊपर डिपेंड होते हो, और जब दूसरों के ऊपर डिपेंड होते हो then you are powerless. उसके अलावा क्या बेनिफिट होता है स्कूल खोलने से? पार्टिसिपेशन होता है, बच्चे पार्टिसिपेट करते हैं, पीयर लर्निंग होती है, एक दूसरे से सीखते हैं, नए नए आइडियाज उनके दिमाग में आते हैं और स्कूल में सेफ एनवायरनमेंट भी मिलता है। न्यूट्रिशनल सपोर्ट भी मिलता है, जैसे mid day mid day meal वगैरह हो गया, बच्चों का न्यूट्रिशन भी इंप्रूव होता है। तो ये जो लॉकडाउन की वजह से जो प्रॉब्लम हुई है, इंटेलेक्चुअल, साइकोलॉजिकल, है ना, ये बच्चों को प्रॉब्लम हो गई है। वेयर अबाउट की प्रॉब्लम हो गई है। पहले बच्चे स्कूल में चले जाते थे तो पीछे से माँ बाप को चिंता नहीं होती थी कि बच्चे स्कूल में हैं। अभी क्या है, बच्चे घर पे ही रहते हैं, कोई खेलने कूदने इधर चला गया उधर चला गया तो बच्चों को माँ बाप उनकी खबर नहीं रहती है। बच्चों को अलग से टेंशन है, माँ बाप को अलग से टेंशन है। चाइल्ड लेबर भी बढ़ गया है, क्योंकि जो बच्चे जो गरीब फैमिली है ऑनलाइन एजुकेशन तो अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं, तो चाइल्ड लेबर के केस भी यहाँ पे बढ़ गए हैं, चाइल्ड मैरिज के केस भी बढ़ गए हैं। यहाँ पे ये समस्या है। एक और समस्या जो बड़ी इंटरेस्टिंग वो ये है कि बच्चों को अभी देखा, आप ये समझ लीजिए लगभग पिछले दो साल से स्कूल तो बंद हैं, तो बच्चों को अब एक क्लास से दूसरी क्लास में प्रमोट किया जा रहा है, तो थर्ड क्लास के बच्चे को फिफ्थ क्लास में प्रमोट किया जा रहा है। अब उसको जब अब लॉकडाउन की वजह से उसकी लर्निंग एबिलिटी हो गई है फर्स्ट क्लास के बच्चे जितनी, आप उसको प्रमोट कर रहे हो फिफ्थ क्लास में, तो वो कैसे पढ़ेगा भाई? एक फर्स्ट क्लास के लेवल का बच्चा फिफ्थ क्लास की बुक्स को कैसे पढ़ेगा? यहाँ पे ये भी समस्या है। तो प्रमोट करने की बजाय आप कुछ ऐसा कीजिए कि जो उसका पीछे छूट गई है लर्निंग, आप उसको ब्रिज करिए। गवर्नमेंट क्या कर रही है इस मामले में? गवर्नमेंट ने जो School Education का बजट 10% कम कर दिया है। इसको बढ़ाना चाहिए था, लेकिन सरकार ने इसको कम कर दिया है। सरकार डिनायल मोड में है। सरकार का कहना है कि ज़्यादातर बच्चे, देखिए मोदी जी ने अभी एक स्टेटमेंट दिया था, उन्होंने कहा कि हमारे देश के बच्चे ऑनलाइन एजुकेशन ले रहे हैं जिससे हमारे बच्चों को बेनिफिट हो रहा है। लेकिन भैया सर्वे तो कुछ और कह रहे हैं। सर्वे कह रहे हैं कि सिर्फ 24% इन अर्बन एरियाज और 8% इन रूरल एरियाज बच्चे ही ऑनलाइन एजुकेशन ले रहे हैं। तो सरकार डिनायल मोड में है, सरकार को ग्राउंड रियलिटी नजर ही नहीं आ रही है। यहाँ पे यह समस्या है। इन्होंने कुछ सॉल्यूशन भी उसके सुझाए हैं। पहली बात इन्होंने खुद एडमिट किया है कि प्रॉब्लम इतनी कॉम्प्लेक्स है कि उनको सही सॉल्यूशन नजर ही नहीं आ रहे हैं। उसके अलावा पहले तो आपको बजट बढ़ाइए भैया, दस परसेंट की बजाय इसको जो है कम करने की बजाय इसको पाँच सात परसेंट बढ़ाइए। टीचर को ट्रेनिंग देने की ज़रूरत है। जो टीचर पहले ऑफलाइन में पढ़ाते थे अभी वो ऑनलाइन मोड में आ गए हैं, तो बहुत सारी समस्याएं होती हैं। उनको सॉफ्टवेयर नहीं चलाने आता, कनेक्टिविटी की प्रॉब्लम है, सॉफ्टवेयर है ना, वो सारी समस्याएं यहाँ पे हैं। कैसे पीडीएफ को अपलोड करना है, कैसे वीडियो चलानी है, तो पहले तो आप टीचर को ट्रेनिंग दीजिए। नया मटीरियल बनाइए, क्योंकि बच्चों की बहुत सारी पढ़ाई पीछे छूट गई है और उनकी लर्निंग वीक हो गई है, तो आप नया मटीरियल, स्टडी मटीरियल बनाइए ताकि जो उनकी पीछे छूट गए हैं उनको भी पूरा किया जा सके। अरे कम से कम आंगनवाड़ी तो खोलिए, है ना। आंगनवाड़ी की भी यहाँ पे प्रेफरेंस दिया गया है, क्योंकि आंगनबाड़ी से वीमेन को भी हेल्प मिलता है और बच्चों को भी हेल्प मिलता है, और आंगनबाड़ी को खोलने में कोई समस्या भी नहीं है, तो आप ये तो खोल ही सकते हो। तो ये कुछ इस एडिटोरियल में बढ़िया बढ़िया बातें यहाँ पे बताई गई हैं मिस्टर डीन रेज के द्वारा। तो इतना बड़ा आदमी आपको कोई चीज़ बताता है तो डेफिनेटली हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। I hope आपका एनालिसिस हम लोग को रोज करते हैं पसंद आता होगा, तो आप हमारे चैनल को अपने दोस्तों को बताइए, इसको स्प्रेड करने में हमारी हेल्प कीजिए। Thank you very much, all the best and जय हिंद।